व्यूअर्स, सो फिर से मैं आ गया और आप लोगों के लिए इस बार हम लोग वीडियो ला रहे हैं SANSERA ENGINEERING के IPO के बारे में। सो, इस वीडियो में बेसिकली हम लोग जैसे IPO रिव्यू करते हैं वैसे ही करेंगे और शॉर्ट में करेंगे। क्या है कंपनी, कंपनी का बेसिक से डिटेल्स एंड बिजनेस और उसके बाद मेरा कंक्लूजन्स। सो इतना ही रहेगा इस वीडियो में। सो पहले बात मैं ये कर लेता हूँ कि वीडियो फुल्ली देख लेना अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है इस IPO में, आइदर इन्वेस्टमेंट करना हो या फिर कंपनी के बारे में थोड़ा सा भी नॉलेज रखना हो अपने आप पे, क्योंकि आप मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। सो बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए हर एक कंपनी के ऊपर, जो भी IPO ला रहा है या फिर जो भी एक अच्छा कंपनी है। सो बिफोर स्टार्टिंग मैंने इतना ही बोला, बट let's see क्या देखने को मिलता है कंपनी के बारे में। SANSERA ENGINEERING basically complex and precision engineering पे काम करते हैं। ये कंपनी का दो सेक्टर्स पे ज़्यादा मतलब काम होता है, एक non-automotive एक Automotive. Automotive सेक्टर से 85% से ज़्यादा का रेवेन्यू आता है और non-automotive से 15% के आसपास। सो प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो Automotive सेक्टर से सबसे ज़्यादा है, जो जो कि है passenger vehicle, two wheelers, commercial vehicles. और अगर non-automotive सेक्टर्स की बात करें तो agriculture आता है, aerospace आता है और भी बहुत सारे आते हैं। सो, ये कंपनी बेसिकली 65% का रेवेन्यू आता है India से और अदर्स 35% ग्लोबली आता है। सो वेल डाइवर्सिफाई है। कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो बहुत ज़बरदस्त है, बहुत सारे मशीनरीज पे काम कर रहे हैं, कंटिन्यू काम कर रहे हैं। सो एक अच्छी चीज़ है कंपनी के बारे में। तो चलते हैं, देखते हैं कि बिजनेस कैसे किया है कंपनी ने।
तो यहाँ पर जो डाटा दिखा रहे हैं वहाँ पर अगर आप सेल को देखेंगे तो 835 करोड़ था, उसके बाद 966, ग्यारह सौ सैंतालीस, उसके बाद 2019 पे 1373, उसके बाद नीचे आया 1261 क्योंकि लॉकडाउन पीरियड की वजह से थोड़ा सा नीचे आया था। और प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट है वो देखिए 207 पे अभी 268 तक गया था 2019 पे, उसके पहले 235 तक गया था। प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है अगर देखेंगे कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे देखिए थोड़ा सा उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। और जो नेट प्रॉफिट है वहाँ पर भी देखिए 112 करोड़ था, 99 करोड़ था, उसके बाद 64 था, 71 था 2016 में, और अभी चल रहा है 82 का। मतलब ये कॉन्सिस्टेंटली ग्रो होने वाला पार्ट देख ही नहीं रहा है कंपनी के ऊपर, जो कि एक बहुत नेगेटिव पॉइंट है। क्योंकि किसी भी कंपनी में हम इन्वेस्ट करते हैं, अगर स्मॉल कैप होता है तो कॉन्सिस्टेंट ग्रोथ वाला कंपनी हो तो हमें ज़्यादा मज़ा मिलता है, क्योंकि वहाँ से अर्निंग्स का चांसेस बहुत ही हाई होता है। बट अगर आपका कंपनी एवरेज परफॉर्मेंस दे और कभी प्रॉफिट ज़्यादा हो कभी कम हो, तो यहाँ से क्या होता है, थोड़ा सा मुश्किल वाला सिचुएशन होता है हम लोगों के लिए कि इन्वेस्ट करने से क्या हमारा पैसा ज़्यादा मतलब डबल ट्रिपल होगा या नहीं कुछ ही सालों के अंदर।
सो, अगर हम कंपनी के सेल्स ग्रोथ की बात करें तो नेगेटिव 8.5 परसेंट का है एक साल में, तीन साल में 9.28 परसेंट का और पाँच सालों में 10.9 परसेंट का, जो कि एक एवरेज सेल्स ग्रोथ है। अगर प्रॉफिट की बात करें तो नेगेटिव 26.75 परसेंट, जो कि बहुत बुरा है, और तीन सालों में 8.46 परसेंट और सात सालों में 7.55 परसेंट, और जो कि एवरेज माना जाएगा और एवरेज से भी बिलो है, क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट्स एवरेज से बिलो होने का रीज़न है कि कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा बढ़ा नहीं पा रहा है और सेल्स भी ग्रोथ नहीं हो पा रहा है। और आर ओ की बात करें तो ग्यारह पॉइंट थ्री सिक्स था, जो कि अभी सिक्सटीन पॉइंट टू एट आया है लास्ट पाँच सालों में, जो कि मतलब एवरेज टाइप का ही है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। और रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो सिक्सटीन पॉइंट एट टू का, वो भी एवरेज ही लग रहा है। मतलब कुछ आउट ऑफ द बॉक्स इस आईपीओ में हमें अभी तक देखने को मिला ही नहीं गाइस। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं आईपीओ ओपनिंग डेट है फोर्टीन ऑफ सितंबर, मतलब आज को, और क्लोजिंग डेट है सिक्सटीन ऑफ सितंबर। दो का फेस वैल्यू है सेवन थर्टी फोर से लेकर सेवन फोर्टी फोर का प्राइस बैंड रहेगा, और जो लॉट है वो ट्वेंटी शेयर का रहेगा, मतलब बीस शेयर मिनिमम आपको लेना पड़ेगा। बी एस सी और एन एस सी दोनों पे लिस्टेड हो रहे हैं। और जो इसका इशू साइज है वो बारह हज़ार सॉरी बारह सौ बिरासी करोड़ का है, और ये पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है। सो यहाँ पर कोई फ्रेश इशू नहीं है गाइस।
जैसे मैंने बताया था अलॉटमेंट का ओपनिंग एंड क्लोजिंग डेट, यहाँ पर आप इनिशिएटेड रिफंड डेट देख सकते हो 22 तारीख को, बेसिक अलॉटमेंट अब 21 को मिल जाएगा, credit of shares in demat account वो 23 को मिल जाएगा और 24 को लिस्टिंग डेट। सो वहाँ पर लिस्टिंग गेन आपको देखने को मिलेगा। आपको देख सकते हैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा प्राइस कट ऑफ लगाकर चौदह हज़ार आठ सौ अस्सी का, और मैक्सिमम तेरह लॉट ले सकते हैं, लेकिन एक से ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। और इश्यू जो होल्डिंग्स होने वाला है प्रमोटर्स का अभी है forty three point nine one, उसके बाद हो जाएगा thirty six point five six percent का, जो कि बहुत कम होता है। ऐसे प्रमोटर्स का होल्डिंग्स बहुत नीचे गिर गया है, अभी देख सकते हैं। सो बेसिकली कंपनी का आईपीओ लेने का रीजंस है कि ये यहाँ पर एक लिस्टिंग गेन का बेनिफिट्स लेना चाहता है कंपनी, नथिंग एल्स। ये पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है। कंपनी का प्रमोटर्स अपना स्टेक्स बेच के ये आईपीओ ला रहे हैं। गाइस यहाँ पर बहुत बड़ी सीखने की बात है कि कंपनी के प्रमोटर्स जितना स्टेक्स बेच रहे हैं, अगर अच्छा खासा 20% का रिटर्न मिल जाता है इस आईपीओ से, तो जितना पैसा उन्होंने निकाला उतना पैसे का रिकवरी वैल्यू कर देगा इसका वो नेटवर्थ बढ़ा के। सो, अगर आप लोग सोचते हैं कि ऐसा कुछ होने वाला है तो मेरा कॉन्क्लूजन्स बताना चाहिए मुझे। बेसिकली कंपनी का जो बिजनेस है वो अपने आप पे एक बहुत ही अच्छा है, वेल डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो, जो डिज़ाइंस बनाते हैं कंपनी, जो जिस तरीके का प्रोडक्ट ला रहे हैं बहुत ही अच्छा है। कंटिन्यू कंपनी ने नए नए प्रोडक्ट पे काम कर रहे हैं, डेवलपमेंट कर रहे हैं, और जो मशीनरीज हैं वहाँ पर भी इम्प्रूवमेंट आ रहे हैं, जो कि एक कमाल का साइन है किसी भी कंपनी के लिए। और कंपनी लीडिंग सप्लायर है in complex and precision engineering equipments पे, जो कि एक बहुत ही अच्छा चीज़ है। कंपनी का फाइनेंशियल्स बहुत अच्छा है, मतलब बुरा नहीं है, अच्छा कंटिन्यू ग्रो कर रहे हैं। सबसे अच्छी बात है कि प्रॉफिट्स आ रहा है, ऐसा नहीं कि नेगेटिविटी दिख रही है कि लॉस में, ऐसा नहीं है। और सेकंड थिंग से इनका जो बिजनेस है वो सब 65% के आसपास India में करता है, बाकी का डाइवर्सिफाई है ग्लोबली। सो एक अच्छी है, मतलब जियोग्राफिकली एक डाइवर्सिफाई है। और एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि कंपनी का जो टीम है वो बहुत सही है, मैनेजमेंट एक हाई स्किल मैनेजमेंट है, जहाँ से कंपनी का फ्यूचर बहुत अच्छा दिख रहा है, क्योंकि अगर काम करने वाले एम्प्लॉयज़ अच्छे हैं तो फ्यूचर कंपनी का अच्छा होना चाहिए। और ख़ासकर एक और बात कि ये Automotive सेक्टर्स और non-automotive सेक्टर्स दोनों में इंजीनियरिंग का काम करते हुए जो सेक्टर्स कंटिन्यू ग्रो हो रहे हैं, सो वहाँ पर एक अच्छा अपॉर्चुनिटी यहाँ पर ग्रैब करने का है SANSERA ENGINEERING को। अगर ये कर पाता है तो एक अच्छा खासा ग्रोथ फ्यूचर में ज़रूर देखने को मिलेगा। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर आता है क्या नेगेटिव पॉइंट्स है कंपनी के ऊपर। सो, पहला चीज़ है ये कि कंपनी कंटिन्यू अच्छा कर रहा है और लॉन्ग लॉन्ग टाइम का रिलेशनशिप है बहुत सारे क्लाइंट के साथ, लेकिन ऐसा कोई एग्रीमेंट या फिर कोई डील्स नहीं हुआ है किसी भी कम, बड़े कंपनीज के साथ जिसके साथ इनका रिलेशन है लॉन्ग टाइम तक। इतना इतना अगर अच्छा कंपनीज का बिजनेस लॉन्ग टाइम चल रहा है तो क्यों बड़ा डील नहीं हो रहा है, ये एक बहुत बड़ा कोशिश पॉइंट है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि की कस्टमर्स कुछ हैं जिससे ही इसका ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू आता है। थर्ड, ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन ग्रोथ रेट ज़्यादा नहीं हो रहा है, और ये रीजंस है कि प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा इंक्रीज नहीं करने का रीजंस हैं कि जो क्लाइंट्स है वो लॉन्ग टाइम के लिए रिलेशंस नहीं है, किसी के साथ एग्रीमेंट नहीं हुआ है। सो यहाँ पर प्रॉफिट मार्जिन बढ़ा सकता है। तो जिस तरीके के कॉम्पिटिटिव मार्केट हैं इस और ऑटो कंपोनेंट सेक्टर्स में, सो यहाँ पर अगर automotive components precision component sectors में अगर इतना कॉम्पिटिशन है, इस सेक्टर में अगर प्राइस थोड़ा सा भी ज़्यादा करता है तो अपने क्लाइंट लूज़ करेंगे। सो इस डर से ये कर नहीं पा रहे हैं। थर्ड, जिस तरीके से कोविड ने इम्पैक्ट फैला है इस मार्केट को, सो ये कंपनी ने कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा <clears throat> जो सेल्स ग्रोथ है, प्रॉफिट ग्रोथ है, सब नीचे आप देख सकते हैं। और ये रीजंस था कि कोविड इम्पैक्ट। सो फ्यूचर में भी अगर ऐसा कुछ आता है, कुछ होता है, तो कंपनी को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है।
बहुत इम्पोर्टेंटली अगर हम बात करें कि जिस तरीके का अभी कस्टमर्स का डिमांड है, टेक्नोलॉजीज जिस तरीके से चाह रहे हैं, उस डिमांड को ये मीट नहीं कर पा रहा है। इस वजह से एक फेलियर दिख रहे हैं इस कंपनी के ऊपर। और भी बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट है, लाइक अगर हम देखेंगे कि जिस तरीके का फाइनेंशियल्स का एक्सपेक्टेशन है उससे भी बिलो परफॉर्मेंस दे रहा है, एक बहुत बड़े नेगेटिव पॉइंट है। सो, बहुत सारा नेगेटिव पॉइंट्स हैं और पॉजिटिव भी हैं। सो बेसिकली जिस तरीके का अगर वैल्यूएशन देखेंगे तो 42 के पी पे है ये कंपनी। सो, कुछ ज़्यादा रिटर्न्स की एक्सपेक्ट भी मत कीजिए। ग्रे मार्केट प्रीमियम भी कुछ खास नहीं है। सो, अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए ले रहे हैं तो ये आप सोच लीजिए पहले, क्योंकि यहाँ से बहुत अच्छे अच्छे कंपनीज भी आपको मिल जाएगा जो लिस्टेड है ऑलरेडी। सो क्या आप इन्वेस्ट करना चाहेंगे ऐसी कंपनीज पे, या फिर आप वेट करेंगे कि एवरेज कंपनी छोड़कर कुछ अच्छा फ्यूचर हाई ग्रोथ वाला कंपनी देखेंगे जहाँ से अच्छा खासा रिटर्न मिले, ऐसा कंपनी पे इन्वेस्ट करें। क्योंकि स्मॉल कैप में कर रहे हैं वोलाटिलिटी तो हर एक स्टॉक्स में देखने को मिलेगा, जहाँ पर ग्रोथ पोटेंशियल अच्छा हो वही स्टॉक्स बेटर होगा। सो, क्या आप सोचते हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइए, और आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए guys. Thank you so much.